Hello everyone, मैं हूं dr shlok। तो तीन मेजर अपडेट हैं जिनके बारे में इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूं। पहली अपडेट जो है वो है आपके re neet को लेकर आगे क्या होने वाला है इसके बारे में चर्चा करेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके NEET result official answer key और ओएमआर के बारे में। और तीसरी एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है जो इस वीडियो के लास्ट में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। आज सबसे पहले बात करते हैं कि re neet को लेकर क्या चीजें सामने आ रही हैं। देखिए, सबसे पहले मैं बात करूं कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि नीट का जो एग्जाम है वो कहीं ना कहीं लीक हुआ है। ये चीजें कंफर्म होती जा रही हैं, लगातार एक्शन इस चीज को लेकर हो रहे हैं अलग-अलग स्टेट में। हमने बच्चों से राय मांगी थी कि आप क्या चाहते हैं, re neet होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। दोनों तरीके की चीजें सामने निकल कर आई। बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि नीट का एग्जाम, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं जो चाहते हैं कि नीट का एग्जाम ना हो। तो ये तो बात रही बच्चों की। अब बात करते हैं कि एनटीए क्या चाहता है। तो देखिए, एनटीए ने अपनी बात दो टूक में खत्म कर दी है भैया। पहली बात कि नीट का paper leak नहीं हुआ है, कुछ गड़बड़ हुई थी जो कि संभाल ली गई है। दूसरी बात, जहां गड़बड़ हुई थी वहां एग्जाम ऑलरेडी कंडक्ट करा दिया गया है। इसका मतलब यह है कि re neet नहीं होने वाला। और अभी तक की जो अपडेट सामने आई है वो यही है कि 90% चांस है आपका नीट का एग्जाम वापस से कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। अगर ये नहीं होगा तो आगे क्या स्टेप होना चाहिए? तो देखिए, जो नॉर्मल चीजें होती हैं वही होंगी। सबसे पहले आपका ऑफिशियल आंसर की आएगा, ओएमआर सीट आएगा, रिजल्ट आएगा और फिर उसके बाद आपका रिजल्ट के बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। तो जो बच्चे re neet का इंतजार कर रहे हैं, मैं कहूंगा इन सब चीजों पर भी ध्यान दीजिए, क्योंकि जो प्रोसेस होनी है, जो चीजें आगे बढ़नी है वो तो बढ़ती रहेंगी, तो आपको इस चीज को भी ध्यान में रखना है। फिलहाल मैं सबसे पहले बात करूं कि नीट का रिजल्ट कब आएगा, तो देखिए ये तो ऑलरेडी एनटीए आपका बता चुका है, 14 जून को आपका नीट का रिजल्ट आएगा। ये जब नीट का फॉर्म आया था तभी उन्होंने अनाउंस कर दिया। तो अब बात आती है कि ऑफिशियल आंसर की और ओएमआर हमें कब देखने को मिलेगी। तो अभी तक जो होता आया है उसके हिसाब से अगर मैं बात करूं तो एक महीने बाद आपकी ऑफिशियल आंसर की और आपका ओएमआर एनटीए के द्वारा रिलीज कर दिया जाता है। अब आप जानते ही हैं कि आपका एग्जाम जो हुआ है वो बच्चों हुआ है 5 मई को, तो अगर ये 5 मई को हुआ है तो कहीं ना कहीं एक महीना 5 जून को हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि फर्स्ट वीक ऑफ जून में आपको आपकी आंसर की और ओएमआर मिल जाएगी। उसके बाद 14 जून को आपका यहां पर आ जाएगा रिजल्ट और इसके बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। तो अब बात करते हैं भैया हमारी तीसरी अपडेट की। तीसरी अपडेट ये है कि अब हमारी जो रिसर्च है वो कंप्लीट हो चुकी है। बैक टू बैक आपको यहाँ पर एमबीबीएस, bds, bams, बीएचएमएस जो भी कोर्सेज की डिमांड आ रही थी लगातार हमारी वीडियो के कमेंट में, उनके कट ऑफ की जो वीडियो है वो लगातार आपको अब मिलना शुरू हो जाएंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट और वीडियो आपसे मिस ना हो। दूसरी बात, अगर सारे कट ऑफ की पीडीएफ आप फ्री ऑफ कॉस्ट चाहते हैं, जो कि पैसे लेके आपको दी जा रही हैं, तो वो आपको अवेलेबल करा दी गई है हमारे dr shlok app पर। कोई भी चार्ज आपको नहीं देना है। बहुत सारे बच्चे इसको डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे, तो मैं आपको बता दूं dr shlok app का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उस पर क्लिक करके डाउनलोड करिए। जैसे ही डाउनलोड करके लॉगिन करेंगे, आपको एक वहां पर थ्री डॉट दिखेंगी, जहां पर आपको फ्री मटेरियल दिख जाएगा। उस फ्री मटेरियल पर क्लिक करेंगे, आप वहां से डाउनलोड करके इसको अपने मोबाइल में रख सकते हैं, चाहे तो किसी भी दोस्त को शेयर भी कर सकते हैं। कोई भी फीस आपको देनी नहीं है। वहां पेड भी दिखेंगे आपको, लेकिन वो आप ना देखें, ठीक है। बाकी अगर कोई भी सवाल अगर आपका है, कुछ और जानना चाहते हो, आपके नंबर पर आपको कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, सीधा पर्सनली आप मुझको मैसेज भी कर सकते हैं, जान सकते हैं कि आपको कौन सा कोर्स मिलेगा, कहाँ कॉलेज मिलेगा, ये सारी चीजें आपको बता दी जाएंगी। फिलहाल मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.